नमस्कार दोस्तों वीडियो बंडार यूटूब चैनल वीडियो बंडार फेस्बूब पेज में आपका स्वागत है यह महिंद्रा 605 डी अर्जुन नोवो कैब ट्रेक्टर है फोर विल ड्राइब आज इस वीडियो के तरह ना जो मेन हमारा मेरा मोटिव वीडियो बनाने का बंड़ ड्राइब करेंगे बाइब करेंगे जैसे कोई बंड़ चैनल ओस्थ यह प्रह्त यह न चाहिए तो है तो काफी काम की चीज तो चलो एक बारे में से जानकारी लेगे के अच्छा फीडिड़ेकर लेना देल करें लेएक और चाहिए या की ब खरेण लेगे कोई जमीदार लेūंना चाले तो उसको लेना चाहिए या निच यह प्र सारी हैं बता पता होना जुरूरी है कोई बोडना चाहिए तो म्स्छ कहार कर लेतेні pas सुम data मेरा नाम बिनवन सिंग धिलन है जी मैं गुम्सानी बाच्पकर रहने वाला हूं और यह मेरी वाइफ कमल दीपकौर नमस्कार जी तो चलो एक चीज बताओ आपने यह ट्रेक्टर जैसे क्या सोच क्यों लिया आपने यह ट्रेक्टर एशी कैबिन वाला पहले तो यह बताओ एक तो जी यह खुद के कमफर्ट के लिए भी लिया था जी और यह हमारी वाइफ है तो मुझे यह था कि जैसे इनको भी ट्रेक्टर आना चाहिए क्योंकि हम जैसे फार्म उससे ब्लाउं करते हैं एक रिकल्चर मारा मेन तो हमें उसमें यह था कि कभी कल को कोई जूरत विख भी हो, मता किसी भी चीज पीछ ना हो, बल्कुल बल्लाविए को यह ना लगे कि मुझे तो यह चीज आती नहीं है, मैं कैसे ट्रेक्टर चलाऊंगी ट्र तो कि जिम तो कार चला लेती हूं मैं तो कार्टर कैसे चलाऊंगी, बहुत बड़ी चीज है, आप देख लो आपको एलालाच दे रहें दीरे दीरे एसी कभीन बेठा के दीरे और फिर आफ रहना काम करवाएंगे यह जैसे लोग काम करते हैं हमारा में अप्यूपिशन इस फार्मिंग से है तो मुझे भी था कभी जुरुत पड़ती है तो मैं भी इनके साथ कंदे से कंदा मिला के इस में भी आओं तो इनोंने का कि ठीक है हम आपको भी ड्राइविंग मैं सीख रही हूं अभी तुरा तरह नहीं आता ठीक है कि सीखते सीखते होई जाएगा तो एसी के में यह था कि चलिए कंफर्ट वाइस भी अच्छा है और थोड़ा दूल मिटी वगरा होती है तो उससे कि हम बच सकते हैं बिल्कुल यह तो है इस चीज का दो फाइदा है मतुल मिलागा मैं आपको एक सजेशन दूंगा जी आपको दीरे-दीरे करके यह क्या करेंगे यह बैठेंगे आपको बोले मैडम प्लीज कर दो ना आप काम में थक गया लाला जी भी है धान रखना इस ब क्या चेह को अपना रोजगार है यह काम सिर्फ आद्मी कर सकता है यह काम सिर्फ ऑरत की तो आप ऐसे कोई बंदे को सोच नहीं रखनी नीए वह तो चीज और बताब जा बन्यक्तर कोई बंदा लेना चाहे तो क्या यह ट्रेक्टर लेने कर लायक है यह सब तक हमने नहीं ल लगता था कि पतनी एसी ट्रैक्टर लेंगे एकल को पतनी धूल मिट्टी में क्या एसी खराब हो जाएगा पूलिंग सही होगी नहीं होगी और इक जैसे बहुत सारे बंदों हो दर होता है यह सी कैबिन का डीजल खर्चा बहुत जादा होगा इसकी टूट फूट एक्स्ट् बाइन थोड़े से उस चीज से थोड़ा डरते हैं और वी खेती में पैसा ऐसे निकम बहुत मैंने से पैसा कमा जा तो उसको यह नहीं हम वैसे बेस्ट कर देंगे जैसे पहले हमने सिरफ एक ट्रैक्टर लिया था वह सिरफ फोर भई फोर था था एसी के बनी सा उसमें पार एक ही ट्रैक्टर से मारा काम होए था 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 थीक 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 तो उसके बाद हमें यह था कि जब तक हमने फोर भई फोर नी चलाय था हमें बहुत बड़ी चीज लगती थी उसके दमने फोर पाई तो हमें बड़ा अच्छा लगा कमफर्टेबल हो यह तो थोड़ा दर तो वहां पर भी था लोगों लोग कह रहे थे ऐसा कुछ नहीं है कि खर्चा बहुत है फाइदे की चीज़ है फोर विल्टाइब फिर एसी के बिन में तरह हम जैसे गर्मियों के ट्रॉली ग्याओं की ट्रॉली दो-दो ट्रैक्टरों से निकालते हैं वह तो पिर एसी के ब ट्रैक्टर में 11-12-12 तक चलाएंगे उसके अब गर्मी बहुत हो देख तो इसमें बहुत ज्यादा एक तो हैल्थ इशू बहुत हो जाते हैं इतनी धूल मिटी फिर इतनी गर्मी धूल मिटी सारी अंदर जा रही है जी शुरू-शूरू में श्री बताता नहीं है पर धे सब्सक्राइब कर देखते हैं तो हमें खुद को ही बहुत अच्छा मैसूस हुआ कमफर्टेवल इतने हुए कि जैसे खेद में आप जाते हैं अराम से अब मन में डरनी रहता जी अब गर्मी होगी यहां बारिश हो रही है अब आराम से जाते हैं तो इसकी कूलिंग भी बह बहुत है ऐसा कुछ नहीं है मैं घंटे का मैं यह नहीं कि फरक नहीं पड़ता ज़्क बहुत माइनल सा घंटे में मुझे लग रहा है कि 200-200 ज़लेशों बचा रहे हैं तो आप शरीर भी बचा रहे हैं उत्राइं हम शरीर बचा रहे हैं आब वो उसभी तेल को देख लो न क्योंकि शरीर ऐसी चीज हो पैसे दे के भी नहीं मिलती यह अपना शरीर बिगड़ गया जी फिर आप बहुत मुश्किल हो यह तो इसको मिंटेन करना है जैसे बहुत सारे ऐसे इंप्लीमेंट हो जैसे लेजर लेजर लेवलर पर चलाते हैं पहले हमने जब तक यह नहीं था अब जब से यह हम खुद चलाते हैं कोई ऐसा नहीं है कि कोई अंदर मिट्टी नहीं आती कहीं से रीपर वगरा वे चलाते हैं जैसे बंदे काम करने का जो है टाइम डूरेशन बात करें एक तो बंद दो ती दो पैर में रोकना पड़ता है ड्राइवर तो जैको मजबूर पैसे दे रहे हो तो उसकी मजबूरिया से प्रैशर है कि उसको काम करना ही करना है पर आप खुद नहीं कर पाओगे ना जी क्यों बंदे को लगता है यार इतनी गर्मी है जब सुबह थोड़ा दो ती घंटे पहले चले जाएंगे फिर दिपैर को खड़ा कर देंगे फिर को चला लेंगे तो उसमें सारी आपकी एक रूटेशन खराब हो जाती है काम करना काम भी कम होता लेकर आप अराम से सुबह जाते हैं आट बजे शाम को अपना आते हैं जी 6-7 बजे कोई थकावट नहीं कुछ नहीं ऐसा लगता है जैसे गाड़ी चला गया है जैसे त्यार अब तूञे होगे नौर्मार्मल ट्रक्टरी ही है पजय के अच्छा लिखा हुआ यह कंपनी यह ठीक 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 अच्छा कंपनी देती इसको इसको कंपनी फिटेट देती कई तो आफ्टर मार्केट भी लगवाते हैं वह इतने यादा सेट नहीं हो पाते जो उसमें ना तोड़ा सा जैसे वाइब्रेशन का इस हुआ जाता है फिर उसके गूंज होती है गेर बोक्स सब्सक्राइब दो लाक रुपर का अंतर था जी आज के टाइम मार्केट में जा तो डाई तीन लाक रुपर डाई लाक रुपर रखते हैं और वो फिर यह एक तो जैसे अर्जुन नहों कहा है यह आर्सी के उपर भी चड़ा होना चाहिए अगर नहीं चड़ा हुआ तो आ पैसे आपने लगाए हैं अगर आपकी रहे बहुत ज्यादा तो हम फैदा ले रहे हैं और काम की बात आती है जैसे बंदा सुबह जैसे जल्दी करके फिर दो पैर को रेस्ट करता है तो उस चीज़ को काम भी कंटीनू आप ज्यादा काम करो कि ठकावट कम होगी तो पहले पैसे जा सकते कि नहीं तू तो गर्मी में चला ही चला तो वह चीज भी सही निए जैसे दो तीन गंटे आपने चला लिया तब तक वह बचारा रेस्ट कर ले वह फिर और वह चला ले फिर आपने दो उससे क्या आपके जैसे ट्रेक्टर चलाने की जैसे कुल मिला गई यह ह है आप काम ज्यादा करोगे और मतलब फाइदा ज्यादा उठाओ इसका कोई 200-200 ग्राम का कोई माइन नहीं रखते हो चीजी ठीक ठीक अरे इससे ज्यादा तो अपने चपल जूत्ते कपड़े किसा लेते हैं इससे ज्यादा तो अब अगर आभी ग्लास लेगे यह तिल्ट हमने लगवाया नहीं कि जैसे कई पर रोड पर एक्टर खड़ा होता तो बहर आप साइट से उतरता है कोई गाड़ी आ रही है कुछ आ रही है सेफटी के परपस से सही नहीं है जी पूरा फ्लैट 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 फॉर्म है अंदर इसमें गेर बोक्स की गुंज वगर आ सबोल्सक देख चाहिए लिए पर रह cyn Caitlin गेसे कंपनी कर रिखे सिरफ एक अब जैसे अगर आप आप अटर मार्केट लगाएंगे उन्होंने इसमें जुगाडबाजी कर देनी है सिरफ एक इसमें अपना एक एसी फिट करने के लिए कंपनी नहीं बड़ी चीजे बदली हुई जैसे अगर आप इधर देखेंगे तो जो इसकी यह ढोल की है जो जो 605 नुबो की आरी है उसकी डोल की दूसरी होती है अच्छा इसकी सिरफ एसी के चक्कर में उन्हें दूसरी लगाई है इसका अगर आप चेंबर देखेंगे चेंबर भी दूसरा लगा हुआ है जी नहीं देखो जब कंपनी अगर डिजाइन कर रही है ना तो पता थ पता था वह ट्रेक्टर वे लोड यह एक्स्टर लोड आएगा तो उसके साफ से जैसे फ्यूल इंजेक्शन टाइमिंग जो पंप की सेटिंग है वह इसके साफ से ताकि डीजल खर्चा वंदें को कम से कम डीजल खर्चे में ज्यादा बंदा अब जैसे जो बाहर बारे तो हमें भी फेस करनी बढ़ेंगी लेकिन इंजीनियर तो बनाने वाला तो यह है ना यह सोचता ना हर चीज को ध्यान में रखके चीज को बनाता वह ट्रेक्टर जमीदार खेत में चलागा दूल मिट्टी भी है और हर चीज का ध्यान रखके और फिर इंजन में है जो पर आपने यह महंद्रा वाला क्यों चूज कर रहा है अगया फिर जहां तक मेरे को लग रहा है जैसे जो 605 में जो छोटे ट्रेक्टरों में साइद इसी में कमपनी का आता है इस इस से कम होस्पावर में इसी केप देते ही नहीं है यह बीनी देते और और कंपनी वाद इस सब्सक्राइब करेंगे तो चलो जी बड़ा अच्छा लगा आपसे बात करके और आपने बड़ी अच्छी एक चीज दिखाई बड़े अच्छा क्योंकि यह काफी फीडबै अच्छा फीडबैक है और जी मापको एक वर्निंग तो मैं सजेशन लगा लो आपना इनके जाशे मता ना अपनी मर्जी से काम करना यह चाहते हैं कि हम तो अरो गर पर लेटेंगा आराम से इनको ना बहला फुस लागे इन से काम करवा लेंगे हमें भी यह है कि सबको आना चाहिए सारे काम ने देखो अब टाइम का कोई पता नहीं है बिल्कुल जैसे आप मानने को बगवाना चाहिए आप मेरे को बंदे को बुखार हो जाता है तो अपना साथमा ठीक हमारा काम करना ही है वह सबसे जरूरी पर अपने काम में कोई शरम नहीं है शरम एक चीज बताओ यह घर खाली बैठे करेंगे क्या इसे वेड़ें को काम मिलेगा अच्छा टाइम पास हो जाएगा पर आपके साथ जैसे कुछ ना को अबारा काम ही खेती है रोजगारा मारी तो य वो यहां पर अपनी खेती नहीं कर ना जाते है कि अमेशरम आ रही है तो अपने काम में करने में शरम करेंगे तो म уже तो यह कि में तो यह सोचता हूं बंदा घर खुद खुद define करेगा तो कभी भी लॉस आजकल जो मेरे मेरे भी देखा है जैसे बंदे ना गर पर बैठका तास खेलते रहेंगे या अपनी जैसे बंदों से बात करते रहेंगे अगर खेत में खादगा कट्टाइव लगवाना तो मजदूर को 50 रुपी देगा लगवाते हैं अगर वो अगर चोटी-चोटी बहुत सब्सक्राइब करते हैं अगर एसे काम भी नहीं करने कमसे मनेजमेंट खोद रखें अब कई फारम वाले होते हैं कि मुंची रख लिए वो दिरे-दिरे क्या होता है मुंचियों के तो बड़े-बड़े घर बन जाते हैं इसका फारम होता उसका बिखना शुरू हो जाता है सब्सक्राइब करते हैं तो कभी लॉस नी होगा फार्मिंग में नहीं वो भी है और फिर चीज है आप इन परिवार के साथ मिलक काम करने हैं चलो जी थैंक्यों जी अच्छा लगा आप भी जैसे काफी कोशिज कर रहो इसीज की तरफ जानेगी और आने वाले टाइम हो सकत वाले तो आप उखेलों के तो आपका फीडबाक जरूर लेंगे वार कोशी करेंगे यह ता वाई जाशी वीडियो लोगे कमेंट करें जुरूर बताना वीड़ियो पसे लाइचार सुस्क्राइब करना वीडियो लाइक करना फैंक्यों दोस्तर